आज हम एक चैप्टर खतम करेंगे और एक चैप्टर की शुरुवात करेंगे पहले पिछला चैप्टर जल्दी से खतम करतें फटाफट सामने मैंने दो डेफिनेशन लिखी हैं किया कोई बच्चा थ्रश्वोल्ड एनर्जी की डेफिनेशन बता सकता है क्योंकि जो हमें कैमिकल किनेटिक्स के वह बहुत ज्यादा आसान चीज है तो क्या आप में से कोई इस किसे कहा जाता है इसका मीनिंग क्या होता है याद है किसी बच्चे को डेफिनेशन गच्चा की इसके साथ ही आप आप एक्टिवेशन इनर्जी उसकी डफिनेशन भिसात् की साथ्वान सकते हो गुद इवनिंग आरेन एनी आइडिया पर ना देखो मैं बताऊंगा जब तक दिमाग लगा लो शायद किसी बच्चे को याद आदे थ्रशोल एनर्जी और एक्टिवेशन एनर्जी किसे कहा दाता है क्या मीनिंग है इस तरह का ग्राफ बताया गया था नमस्ते नमन देखो चलो कोई ने मैं बता अगया है कि लेफ्ट हैं और राइथ हैं साइड में प्रोडक्त है रिएक्टेंट प्रोडक्ट में बदलना चाहता है reactant को अगर product में बदलना है तो reactant के पास एक minimum amount of energy होनी चाहिए अगर इतनी energy है जिसे की energy barrier कहा जाता है तो reactant product में बदल सकता है otherwise reactant product में नहीं बदल सकता जैसे एक simple सी बात है आप cinema hall के बाहर खड़े हैं अगर आपके पास ticket के लाइक पैसे हैं तो आप cinema hall के अंदर जा सकते हैं वरना आप cinema hall के अंदर नहीं जा सकते उसी तरह से reactant है अगर reactant के पास इतनी energy है तो वो product में बदल सकता है वरना वो product में नहीं बदलेगा वो product में change नहीं होगा इस energy को threshold energy के नाम से पहचाना जाता है इस energy barrier को threshold energy के नाम से हम पहचानते हैं तो threshold energy की definition अगर आप नहीं जानते हैं तो इस definition को यहां से लिख लेना the minimum amount of energy required for reactant to converted into product reactant के पास वो minimum amount of energy जिसकी वजह से वो product में बदल पाए इसे threshold energy के नाम से पहचानते हैं और इसे energy barrier के नाम से भी पहचाना जाता है यह definition लिख लेना नहीं तो मैंने सभी को definition बता भी रखी है और यहां से इस definition को आप साथ की साथ note भी कर सकते हैं आपको साथ की साथ definition याद रखनी है लेकिन reactant के पास हमेशा इतनी energy नहीं होती reactant के पास हमेशा इतनी energy नहीं होती जैसा कि हम यहाँ देख सकते है reactant के पास इतनी energy की कमी है अगर इतनी energy मिल जाए तो उसकी energy threshold energy के बराबर हो जाए लेकिन इतनी energy कमी है इस energy को activation energy के नाम से पहचानते है activation energy इसको कहा जाता है तो activation energy का मतलब हुआ extra amount of energy required by reactant to convert into product तो minimum amount of energy जो होनी चाहिए ताकि product में बदले उसे threshold energy कहते हैं और जितनी हमें reactant को extra energy देनी पड़ती है ताकि उसकी energy product के convert करने में helpful हो threshold energy के बराबर हो जाए उसे activation energy के नाम से पहचाना जाता है ये दौनों definition यहां से हर बच्चे को याद हो जाएंगी दौनों definition याद रहेंगी अब देखो हमारे पास एक और चीज आती है जिसे collision theory कहा जाता है नए syllabus में collision theory mention नहीं है deleted syllabus में collision theory mention नहीं है लेकिन इसका एक basic idea अगली definition को जानने के लिए जरूरी है अगली definition को पता करने के लिए जरूरी है तो collision theory collision theory क्या कहती है collision theory बहुत simple सी बाप कहती है ये कहती है कि reactant आपस में react करते हैं वो तभी आपस में react करते हैं जब उनके बीच में collision होता है जब reactant के molecule आपस में collide करते हैं उनके पराने bond तोटते हैं नए bond बनते हैं और इस वजहे से product बनता है for example जैसे आपके पास reaction है suppose आपके पास है H2 plus I2 gives you twice HI ये reaction है अब collision theory के हिसाफ से reaction तब होगी जब H2 का molecule I2 के molecule से collide करेगा I2 के molecule से टकराएगा और इसको कैसे show किया जाता है ऐसे show किया जाता है ये है hydrogen का molecule ये है iodine का molecule दौनों आपसमें टकराएंगे जब ये दौनों आपसमें टकराएंगे तो इनके पुराने बांड तूटेंगे यानी hydrogen hydrogen के बीच का बांड तूटेगा आयोडीन आयोडीन के बीच का बॉंड तूटेगा तो इनके पुराने बॉंड तूटेंगे और इनमे नए बॉंड बनेंगे हाइड्रोजन हाइड्रोजन का बॉन्ड तूटेगा आयोडीन आयोडीन का बॉन्ड तूटेगा और हाइड्रोजन आयोडीन में नया बॉन्ड बनेगा पुराने बॉन्ड तूटेंगे नये बॉन्ड बनेंगे इस कंडिशन को एक्टिवेटिड कॉम्प्लेक्स या ट्राज स्टेट के नाम से पहचाना जाता है एक्टिवेटिड कॉंप्लेक्स या ट्रांजिशन स्टेट इसे कहा जाता है तो एक्टिवेटिड कॉंप्लेक्स और ट्रांजिशन स्टेट क्या हुआ एक ऐसी कंडिशन जहां पुराने बॉंड टूट रहे हैं नए बॉंड बन रहे हैं और फिर पुराने bond पूरी तरह से तूट जाएंगे और नए bond पूरी तरह से बन जाएंगे और आपके पास H.I. बनेगा जो कि आपका product है H.I. यहाँ पर बनेगा तो यहाँ से एक basic बात जिसे आपको समझना था वो यह है कि reaction तब होती है जब molecule आपस में collide करते हैं जब molecule आप में तकराते हैं और अब हमारी main definition जिसके लिए मैंने आपको collision theory का यह चोटा सा part बताया इसे molecularity कहा जाता है important mark कर लेना है molecularity तो molecularity क्या होता है molecularity का मतलब number of molecule which must collide जितने molecule आपस में collide करते हैं short में हम लिख सकते हैं number of molecule which must collide for a reaction which must collide for a reaction किसी reaction के तोरा जितने molecule collide करते हैं जैसे उपर वाली reaction में एक hydrogen molecule एक iodine molecule दो molecule ने collide किया तो molecularity two होगी अगर तीन molecule collide करते तो molecularity one होती three होती तो हम कहेंगे types of molecularity types of molecularity कितनी होगी number one unimolecular reaction unimolecular reaction का मतलब क्या हुआ ऐसी reaction जहां पर सिर्फ एक ही molecule involved होता है उसे unimolecular reaction कहा जाता है ऐसे ही हमारे पास by molecular reaction by molecular का मतलब जहां दो molecule आपस में collide करते हैं उससे by molecule कहते हैं ऐसे ही तर molecular reaction तर molecular का मतलब यह हुआ जहां तीन molecule आपस में collide करते हैं ऐसे ही last है quarter molecular reaction और quarter molecular का मतलब हुआ जहां चार molecule आपस में collide करते हैं उससे quarter molecular reaction कहा जाता है तो molecularity जितने molecule आपस में collide करते हैं और यह molecularity हमारे पास चार तरह की हो गई यूनि-molecular बाइ-molecular टर-molecular quarter molecular चार तरह की molecularity हमारे पास आपने एक concept पहले पढ़ा था order of reaction order of reaction साथ तरह का था negative order भी था fractional order भी था zero order भी था लेकिन molecularity ना तो zero होती है ना fractional होती है ना negative होती है यह यहाँ पर याद रख लो यह अच्छे से ध्यान रख लो आप से exam में question पूछते हैं important question है कि molecularity और order of reaction में क्या differences है आपको यह differences यहाँ पर बताने हैं कम से कम चार differences आप यहाँ पर याद कर लो चार differences आपको पता होने चाहिए order of reaction और molecularity में क्या differences होते हैं तो यह आपको यहाँ पर बताना होगा easily बता सकते हो कैसे पहले तो definition बता सकते हो definition की molecularity की definition क्या है और ऐसे ही order of reaction की definition क्या है order of reaction some of the concentration term present in rate low expression वो order था और molecularity number of molecule जो आपस में collide करते हैं molecularity एक theoretical value है आप किसी भी reaction को देख के उसकी molecularity बता सकते हो यह theoretical है लेकिन order of reaction theoretical नहीं है यह practical है आप किसी भी reaction को देख के उसका order नहीं बता सकते जब तक उसका rate law नहीं दिया गया है तो order of reaction not theoretical और यह theoretical molecularity में आपने देखा it cannot be zero यह zero नहीं हो सकती fractional नहीं हो सकती जबकि order of reaction can be zero can be fractional can be negative यह हमने जाना यह हमने सीखा तो यहां से इन बातों को आप अच्छे से सीख लो कम से कम चार differences आपके पास ज़रूर होने चाहिए और सबसे simple जो difference हो सकते हैं वो मैंने आपको यहां बता दिया it give no idea about mechanism यह हमें mechanism नहीं बताता rate law नहीं बताता और यह हमें mechanism बताता है rate law बताता है it give mechanism तो यह simple से चार चीजें आप यहां पर याद कर लो आपका definition part हो जाएगा तो आज मैंने अभी अभी में आपको threshold energy की definition बताई activation energy की definition बताई class में जब आपने chemical kinetics पढ़ा था तो इन पे और भी बहुत सारे question किये थे लेकिन deleted portion में क्योंकि उनका detail को हटा दिया गया है तो कम से इतना पार तो करना बनता है collision theory में activated complex किसे कहते हैं transition state किसे कहा जाता है यह हर बच्चे को याद हो जाएगा molecularity किसे कहते हैं number of molecule must collide इस तरह से आप इस बात को यहाँ पर याद रखो question लिख लो important mark करके why higher higher molecular or order or order of reaction are not possible are not possible देखो चाहे molecularity हो चाहे order हो maximum four होता है चार से जादा molecularity नहीं होती चार तक maximum होती है वो भी तीन जादा दर मिलती है four वाली भी rare होती है तो यह question important mark रहेगा why higher molecular or higher order reactions are not possible यह आपको बताना है तो आप इसका जवाब आसानी से समझ सकते हो देखो जैसे आपके पास एक molecule है ये दो molecule है दो molecule है अब दो molecule आसानी से आपस में टकरा सकते हैं यानि molecularity two आसानी से हो सकती है कोई problem नहीं है दो molecule का टकराना कोई बड़ी बात नहीं है अगर आपके पास तीन molecule है तो तीन molecule भी बड़ी आसानी से आपस में टकरा सकते हैं आसानी से टकरा सकते हैं तो molecularity तीन भी आसानी से हो सकती हैं लेकिन अगर आपके पास चार molecule हैं तो चार molecule जब आपस में टकराएंगे तो वो simultaneous collision नहीं होगा देखो ये एक molecule, दो molecule, तीन molecule, चार molecule हम कहेंगे जब चार molecule आपस में टकराते हैं तो ये collision simultaneous collision नहीं होता यानि यहां पर देख सकते हैं एक ही plane की बात कर रहे हैं अगर एक ही plane में आते हैं तो हमारा ये molecule इससे टकराता है इससे टकराता है लेकिन सामने वाले से इसका collision नहीं हो पा रहा ये दो से तो टकरा रहा है लेकिन सामने वाले से नहीं ऐसे ही किसी भी molecule को देख लो ये इससे टक्रा रहा है लेकिन सामने वाले से इसका कोलिजन नहीं हो पा रहा विएक्षन होती है तो चार मॉलिकील का आपस में टक्राना शामर्टेनियर कोलिजन करना प्रमनर मौलिकूल या कोने वाली री यरी कुण में चार'm आपस में नहीं तक्रा सकते हां लेकिन अगर reaction more than one plane है more than one plane है तो क्या होगा तीन molecule एक plane में आपस में तक्राएंगे ध्यान से देखना तीन molecule एक plane में आपस में तक्राएंगे और एक molecule उपर से तक्राएंगा या नीचे से तक्राएंगा जैसे सब्सक्राएंगे ये येलो molecule उपर से आके तक्राता है और ये simultaneously सभी से तक्रा रहा है हर एक के साथ collision हो रहा है तो जब reaction एक ही plane में होती है तो वहां maximum molecularity 3 होती है याद रखना भूलना नहीं लेकिन जब 3 dimension में reaction होती है तो maximum molecularity 4 होती है चार molecule आपस में तक्रा सकते हैं चार से ज़्यादा molecule आपस में नहीं तक्रा सकते इस बात को ध्यान रखें तो हमारे इस question का answer मैं बोल देता हूँ आप लिख लेना because it is not possible to collide large number of molecule simultaneously because it is not possible to collide large number of molecule simultaneously इस वज़े से higher molecularity नहीं होती और higher order नहीं होता अब एक number में अगर question आए कि अगर एक ही plane में reaction है तो maximum molecularity क्या होगी तो आपका जवाब आपके पास है three और अगर three dimension में हैं तो maximum molecularity क्या होगी तो आपका जवाब है four इस बात को ध्यान रखना यह बात को समझ के रखना ऐसे बच्छों यह हमारा चैप्टर यहां पे